In this video I'll discuss with you guys that gastric glands. Gastric glands, what are gastric glands? Those glands which secrete gastric juices. ऐसे gland जो gastric juices को secrete करते हैं उन्हें हम कहते हैं gastric glands. अब gastric juices क्या होते हैं? Gastric juices जो कि हेल्प करते हैं Digestion में, और गैस्ट्रिक ग्लैंड जो होते हैं वो टुगेदर अगर हम उनकी सिक्रीशन देखें तो वो हम कहते हैं कि इनकी जो सिक्रीशन होती है वो 400 to 800 ml of gastric juices secrete होते हैं ईच मील। एट ईच मील जो हमने पहले देखा था लिवर में पर डे के लिहाज से बाइल की सिक्रीशन, पेनक्रियाटिक जूसेस में हमने सिक्रीशन देखी उसकी पर डे के लिहाज से जो पेनक्रियाटिक जूसेस की सिक्रीशन, लेकिन Gastric juices जो होते हैं, गैस्ट्रिक सिक्रीशन जो होती हैं उनकी जो सिक्रीशन होती है वो एट ईच मील हमने बताई कि कितनी होती है, हर मील में 400 to 800 इनकी सिक्रीशन होती है। अगर हम गैस्ट्रिक ग्लैंड्स देखें, ग्लैंड सेल्स देखें, गैस्ट्रिक ग्लैंड सेल्स वो कितने हैं, वो सेवरल काइंड्स ऑफ सेल्स होते हैं वो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स में होते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं 4 टाइप के सेल्स हम स्टडी करेंगे यहाँ पे, parietal cell, chief cell, mucus secreting cells और हार्मोन सिक्रीटिंग सेल। नेम से ही आपको शो हो रहा है कि mucus secreting cell, hormone secreting cell, लेकिन चीफ सेल्स और पैराइटल सेल्स में अगर आप देखें तो पैराइटल सेल्स जो होते हैं वो HCl को सिक्रीट करते हैं, पैराइटल सेल्स HCl को सिक्रीट करते हैं। अब आपको पता चल गया होगा कि जो स्टमक में HCl आता है वो कहाँ से आता है, वो गैस्ट्रिक ग्लैंड से आता है, जो कि कौन सिक्रीट करता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड के सेल्स जो कि पैराइटल सेल्स होते हैं। पैराइटल सेल्स होते हैं वो HCl को सिक्रीट करते हैं फूड को एसिडिफाई करने के लिए, क्योंकि अगर फूड में कोई जर्मिसाइडल इफेक्ट हो तो वो एसिडिफाई, जब ग्लैंड्स फूड जो होता है वो एसिडिफाई हो जाता है तो उस वक्त जो जर्मिसाइडल इफेक्ट होता है वो डिक्रीज होता है, मतलब कि जो माइक्रोब्स होते हैं फूड में वो किल्ड हो जाते हैं एसिडिटी ऑफ HCl की वजह से। HCl की जो एसिडिटी होती है उसकी वजह से पैराइटल सेल जो सिक्रीट करते हैं HCl को, उसकी एसिडिटी की वजह से जो जर्मिसाइडल इफेक्ट होता है फूड में वो ख़त्म हो जाता है, मीन्स माइक्रोब्स जो होते हैं वो किल हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। पैराइटल सेल जो होता है वो इंट्रिंसिक फैक्टर को भी सिक्रीट करता है। इंट्रिंसिक फैक्टर मतलब कि इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वो बाइंड करता है इंजेस्टेड विटामिन B12, vitamin B12 के साथ जो हम इंजेस्ट करते हैं, खाते हैं, उसके साथ ये बाइंड होता है, बॉन्ड बनाता है, और ताकि जो इंटेस्टाइन में इसके साथ इंट्रिंसिक फैक्टर इसके साथ विटामिन B के साथ 12 के साथ बाइंड करता है। क्यों करता है? ताकि जो इंटेस्टाइन की एब्जॉर्प्शन हो और इनेबल करता है उसको, इंटेस्टाइन की जो एब्जॉर्प्शन होती है उसको इनेबल करता है।
ताकि जो विटामिन B12 है वो इजीली एब्जॉर्ब हो सके, विटामिन B12 easily absorb हो सके, इसलिए इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वो बाइंड करता है विटामिन B12 के साथ। चीफ सेल्स जो होते हैं वो पेप्सिनोजिन को सिक्रीट करते हैं। पेप्सिनोजिन जो होता है वो पेप्सिन की इनएक्टिव फॉर्म होती है और पेप्सिनोजिन जब एक्टिवेटेड होता है तो वो पेप्सिन बनता है और ये जो पेप्सिन होता है वो एक्सपोज होता है एसिडिक मीडियम में, और जब एसिडिक मीडियम में होता है तो वो एसिडिक मीडियम को थोड़ा एसिडिटी को कम कर देता है। और जो म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स होते हैं, म्यूकस सिक्रीटिंग सेल मीन कि जो म्यूकस सिक्रीट करते हैं, ऐसे सेल जो म्यूकस सिक्रीट करते हैं वो कौन से सेल्स हैं? म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स हैं। These cells which secrete mucus that cover inner surface of stomach. जो इनर सरफेस है स्टमक की उसको कवर करने के लिए जो सेल्स होती हैं वो सेल्स होते हैं वो सिक्रीट करते हैं म्यूकस को। म्यूकस कवर करता है लाइनिंग को। क्यों कवर करता है? ताकि जो प्रिवेंट कर सके पेप्सिन की Digestion को, prevent it from the digestion by pepsin, और उस रोकता है जो Digestion होती है पेप्सिन से उसको प्रिवेंट करता है, उसकी Digestion में वो कवरिंग जो होती है वो ना आ जाए। Thus it form the inner coating of stomach. जो म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स होते हैं उसमें म्यूकस सिक्रीट होता है, वही म्यूकस जो होता है वो कवर करता है इनर सरफेस को ताकि वो रोक सके जो Digestion होती है पेप्सिन को, वहाँ पे Digestion को रोक सके। और ये जो होती है म्यूकस वो इनर कोटिंग बनाता है स्टमक की। हार्मोन सिक्रीटिंग सेल जो होते हैं वो स्पेसिफिक हार्मोन रिलीज करता है। कौन सा हार्मोन रिलीज करता है? गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन हार्मोन रिलीज करता है। जो प्रोटीनिशियस फूड होता है उसके लिए गैस्ट्रिन रिलीज होता है स्टमक में, ताकि उसकी जो सिक्रीशन होती है स्टमक में वो स्टिमुलेट करता है Secretion of gastric Glands को, और ये जो प्रोटीनिशियस फूड होता है उसकी Digestion में हेल्प करता है गैस्ट्रिन। नेक्स्ट हम देखते हैं mechanism of secretion of gastric gland. अगर हम देखें टू मेजर कॉजेज होते हैं Gastric juices सेक्रेशन के। पहले तो नर्वस कंट्रोल हम देखते हैं, सेकेंडली हम केमिकल कंट्रोल देखेंगे। नर्वस कंट्रोल अगर हम देखें, इंट्रोडक्शन में देखें कि sight, smell, taste, hearing of delicious food stimulates the nervous system. जब हम देखते हैं, स्मेल करते हैं, टेस्ट करते हैं या हमें डिलीशियस फूड के बारे में सुनते हैं तो हमारे जो ये चीज़ें हैं ये किसको स्टिमुलेट करते हैं? नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं और मैसेज सेंड करते हैं Gastric Gland को कि वो small amount of gastric juices को सिक्रीट करें। एक्सप्लेनेशन अगर हम देखें थोड़ी सी कि ये जो Gastric juices होते हैं ये कंट्रोल किससे होते हैं? नर्वस सिस्टम कंट्रोल करते हैं इन्हें। और ये एक एक्सपेरिमेंट से परफॉर्म किया था इसकी सिक्रीशन को कि कैसे नर्वस कंट्रोल इनको कंट्रोल करता है, नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है Gastric juices को। साइंटिस्ट का नेम था Pavlov.
Pavlov name था उसका, जो कि रशियन साइंटिस्ट था। उसने एक्सपेरिमेंट किया था एक डॉग के ऊपर। उसकी जो इसोफेगस थी, पावलोव ने जो डॉग की इसोफेगस थी उसको कट कर दिया था और उसको छोड़ दिया था, जो कट एंड किया था आउटसाइड उसने छोड़ दिया था। Then Pavlov ने क्या किया था, डॉग को फीड करवाया था और उसकी जो फीड करवाने पे ही स्टमक की सिक्रेशन हुई। हालांकि इसोफेगस उसने कट कर दिया था, फूड स्टमक तक नहीं पहुंचा, लेकिन गैस्ट्रिक जूस की सिक्रेशन हो गई थी। तो ये क्या बताता है हमें कि फूड हमारे स्टमक में, सॉरी डॉग के स्टमक में नहीं पहुंचा था, फिर भी गैस्ट्रिक जूस की वो जो सिक्रेशन है वो हुई थी। तो इसने फिर हमें ये बताया कि ये जो गैस्ट्रिक सिक्रेशन होती है ये नर्वस कंट्रोल ही होता है, रिफ्लेक्स कंट्रोल में ही रहता है गैस्ट्रिक सिक्रेशन। और उसने ये प्रूव किया था कि गैस्ट्रिक नर्व को जब उसने कटिंग की, उसके बाद उसने ये बताया कि गैस्ट्रिक नर्व को जब उसने कट कर दिया तो उसके बाद जो गैस्ट्रिक जूस की सिक्रेशन है वो नहीं हुई, क्योंकि उसने नर्व ही कट कर दी थी ना, नर्वस कंट्रोल से उसका। जब पावलोव ने गैस्ट्रिक नर्व को कट किया तो उसका जो कनेक्शन था नर्व के साथ, नर्वस सिस्टम के साथ उस गैस्ट्रिक नर्व का जो कनेक्शन था वो ख़त्म हो गया, जिसकी वजह से सिक्रीशन नहीं हुई और गैस्ट्रिक जूस की सिक्रीशन नहीं हुई। तो उसने बताया कि ये सारा जो सिस्टम है गैस्ट्रिक juices की प्रोडक्शन का, तो वो कौन कंट्रोल कर रहा है, नर्वस सिस्टम कंट्रोल कर रहा है। सेकंड जो है केमिकल कंट्रोल। केमिकल कंट्रोल कैसे होता है कि जब प्रोटीनिशियस फूड जो होता है वो स्टमक में जाता है, जहाँ पे ऑलरेडी गैस्ट्रिक juices जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, सिक्रीट होना शुरू हो जाते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड से, जो कि स्टार्ट करते हैं Digestion को। जो स्मॉलर पेप्टाइड्स हैं, smaller amino acids chain, small amino acid chain है, वो बनती है किसके लिए, Digestion ऑफ प्रोटीन्स के लिए। वो स्टिमुलेट करता है एंडोक्राइन सेल्स को, स्टमक के जो एंडोक्राइन सेल्स हैं उनको, ताकि वो सिक्रीट करें हार्मोन को। कौन से हार्मोन को सिक्रीट करें, गैस्ट्रिन हार्मोन को सिक्रीट करें, जो कि प्रोटीन की Digestion में हेल्प करता है। और ये जो गैस्ट्रिक जो हार्मोन है ये सर्कुलेट करेगा ब्लड में, जहाँ पे ये ब्लड में सर्कुलेट करेगा जो कि और दोबारा जो है वो स्टमक को सप्लाई करेगा और स्टिमुलेट करेगा गैस्ट्रिक ग्लैंड को कि वो जो है वो large amount of gastric juices को प्रोड्यूस करें, ताकि जो प्रोटीन की Digestion है वो इजीली हो सके। उसके बाद जो प्रोटीन, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन होगी फूड में, ज़्यादा से ज़्यादा जो गैस्ट्रिन है वो सिक्रीट होगा, और जब ज़्यादा से ज़्यादा गैस्ट्रिन सिक्रीट होगा तो वो स्टिमुलेट करेगा गैस्ट्रिक ग्लैंड को कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो गैस्ट्रिक juices को प्रोड्यूस करें, रिलीज़ करें Digestion के लिए।
और एक और प्रोसेस होता है जब प्रोटीनिशियस फूड जो होता है वो जब उसका कांटेक्ट होता है किसके साथ, स्टमक की लाइनिंग के साथ उसका कांटेक्ट होता है, तो उस वक्त स्टिमुलेशन वो स्टिमुलेट करता है एंडोक्राइन सेल्स को कि वो स्टमक के जो एंडोक्राइन सेल्स होते हैं उनको, ताकि वो सिक्रीट करें गैस्ट्रिन को। और वो जो गैस्ट्रिन होगा तो वो फर्दर जो है वो Gastric juices को ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा कि वो Gastric juices को प्रोड्यूस करें। ये सारा जो है वो केमिकल कंट्रोल एक एज अ साइकिल काम कर रहा है कि गैस्ट्रिन हार्मोन रिलीज़ होगा और वो एक्ट करेगा गैस्ट्रिक ग्लैंड पे, Gastric juices सिक्रीट होंगे, Gastric juices जो है वो Digestion करेंगे। और गैस्ट्रिन कहाँ से रिलीज़ होता है, वो जब प्रोटीन की Digestion होती है तो उस वक्त प्रोटीन जो है वो कंटेंट जो वॉल्स होती हैं उसके साथ एंडोक्राइन सेल्स के साथ वो कंटेंट में आती हैं, तो वो जो होती है एंडोक्राइन सेल्स को स्टिमुलेट करती हैं ताकि वो गैस्ट्रिन को रिलीज़ करें और गैस्ट्रिन जो है वो आगे से एक्शन परफॉर्म करता है दोबारा स्टमक पे कि ताकि वो Gastric juices रिलीज़ करें। ये था गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड में Gastric juices की कंपोजिशन देखी, then हमने मैकेनिज्म देखा, mechanism of secretion of gastric juices, कैसे कैसे Gastric juices की सिक्रेशन होती है। उम्मीद आपको समझ आ गई होगी। अगर समझ नहीं आई तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video. जाते जाते अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।